मेरत में 23 अगस्त की रात बाइक सवार बदमासों ने किराना वेपारी निजामुद्दीन की हत्या कर दी थी बदमासों ने पहले वेपारी की गर्दन चाकु से काटी फिर सीने में गोली मारी इस हत्याकार में शामिल मुख्यार रोपी सल्मान को मंगल वातर के पुलिस ने शौकिन गार्डन लिसारी गेट से मुद्भेड के बाद अरश्ट कर लिया है वही कुख ख्यात के पैर में गोली लगी है पुलिस ने मौके से एक तमंचा पांच कार्टूस भी वरामत किये हैं वही दो अन्य बदमास पुलिस की घेरा बंदी के बीच फरार हो गए आपको बता दे कि सल्मान एक कुख ख्यात है इससे पहले भी वह जेल जा चुका है लिसारी गेट इलाके के किद्वई नगर के निजामुद दीन की किराने की दुकान थी वही तेस अगस्त की रात नौ वज़े वो अपनी दुकान बंद करके मस्जिद गये बजजिस से कि बेटे आमेर पर गोली चलाई लेकिन वह भाग निकला इसके बाद निजामुद दीन पर चाकु से हमला कर दिया वही उससे सारक पर गिरा कर उसकी गर्दन कार्टी और खोन से लगपत निजामुद दीन तरपने लगा एक आरोपी ने सीने में सटा कर तमंचे से गोली मा कि बेटे आमुद आपक कर दो है कर दो दो निक्षान कर दो है कर दो दो है कर दो है